तो हेलो दोस्तों, ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है और आज मैं दिखाने वाला हूँ कि हम लोग क्या काम करते हैं।
सबका वीडियो बन रहा है। हम आ गए।
चला जा भोसड़ी के।
और भाई क्या कर रहे हैं, पैक कर रहे हैं क्या?
अभी तो फिलहाल छाट रहे हैं, उसके बाद इसमें बारकोड लगाया जाएगा।
अच्छा, बारकोड भी लगेगा। तो ये देखो भाई साहब, इसको देख सकते हो आप लोग, ये हमारा बेवड़ा भाई है, पता नहीं कौन सा ड्रॉप ला के भाई के आंख में डाल दे रहा है, पता नहीं भाई का थोड़ा आंख में कम दिख रहा है। अच्छा, भाई ने बोला कि मैं डॉक्टर हूँ, पता नहीं कौन सा डॉक्टर है, झोला छाप वाला ही होगा। हमारे पास बहुत सारा माल है आज, हम इनको आज दिन भर में पैक करेंगे। नया नया कुछ डिजाइन का टी शर्ट आया हुआ है, देख सकते हो गाइस हमारा भाई ने किस तरह से पैकिंग कर रहा है, अभी मुंडी को चला रहा है।
तो भाई लोगों ने आज एक गाना बजा दिया, तो गाना सुनते सुनते पैकिंग करने का मज़ा ही कुछ अलग आ जाता है। तो हम सर बैठते हैं जब एक ही सर तो गाना बजा देते हैं, तब मज़ा आता है पैकिंग करने में।
देख सकते हो गाइस पैकिंग कैसे होता है टी शर्ट का यहाँ पे।
ये कुछ न्यू डिजाइन का कपड़ा आया हुआ है, मतलब मैटी कपड़ा में बोलते हैं इसको। तो इसको इस कपड़ा गर्मी में पहनने के लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि इसमें हवा भी मतलब उतना गर्मी भी नहीं लगता है। तो अंदर ये जाली जाली टाइप का होता है ये कपड़ा, तो गर्मी के लिए बेस्ट रहता है। ठंडी में भी पहना जा सकता है, लेकिन ठंडी में थोड़ा हवा हवा लगेगा, लेकिन गर्मी के लिए सही है, पसीना वसीना उतना नहीं आएगा।
और भाई क्या हाल चाल है तुम्हारा? हाँ?
ये कुछ न्यू डिजाइन का टी शर्ट है, इसको प्लास्टिक डब्बे में हम लोग पैक करते हैं। और बाकी सारा भी डिजाइन बहुत सारा आता रहता है हमारे पास। तो ये प्लास्टिक डब्बी के भरने के बाद इसको फिर से एक कार्टून में भरा जाता है, जो कार्टून छः पीस में मतलब पैकिंग होता है। छः कलर होगा तो इसको छः वाला कार्टून में डालते हैं, अगर नौ कलर होगा तो इसमें नौ वाला कार्टून में डालते हैं। तो जैसे कलर रहेगा वैसे मतलब पैकिंग होता है। हर एक कलर का एक एक पीस रहता है इस कार्टून में। जैसा इस डिजाइन में मतलब छः कलर है तो इस कार्टून में छः पीस जाएगा। और साइज अलग अलग रहता है, एल एम एक्स एल, मतलब बहुत सारे फाइव एक्स एल तो साइज रहता है।
तो गाइस हम अभी माल तो पैकिंग कर रहे हैं, लेकिन हमारा जो बेवड़ा भाई है थोड़ी देर पहले जिसको दिखाए थे, पता नहीं वो बहुत देर हो गया, अभी तक निकला ही नहीं डब्बे के पीछे से, पता नहीं दब उब गया। पूछते हैं भाई से, आवाज़ वाज आते हैं कि नहीं। भाई ठीक है, अच्छा दिख रहा है भाई को, लग रहा है कि माल सही कर रहा है मैं। तो बहुत देर हो गया, भाई निकला ही नहीं अभी तक। ठीक है, डब्बा हटाना पड़ेगा क्या निकलने के लिए? हाँ गाइस देख सकते हो कि भाई का निकलने का रास्ता ही है ही नहीं बिल्कुल, पता नहीं पंखा से लटक के निकलेगा लग रहा है मेरे को।
बड़ा हरामी हो बेटा।
ये देखो भाई कम से कम एक घंटा बाद निकला है, पूरा पसीना से भीग गया।